Hello students, let us see exercise 2.3 question number 9। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 को। तो क्वेश्चन नंबर 9 है two y plus five by three equal to twenty six by three minus y. इसमें हम वाई वाई के टर्म को एक साइड में कर लेंगे और जो रेशनल नंबर में है उनको एक पास कर लेंगे। तो देखिए ये माइनस वाई है, इसको अगर हम लेफ्ट साइड में लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस, और ये फाइव बाई थ्री प्लस में है, इसको हम राइट साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस में। तो चलिए लिखते हैं टू वाई प्लस वाई, क्योंकि यहाँ पर माइनस वाई था, इधर ले आए तो प्लस वाई हो गया, equal to twenty six by three, ये अपने स्थान पे है, और ये प्लस फाइव बाई थ्री को हम राइट साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा minus five by three, plus है साइन चेंज हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब चलिए ऐड कर लेते हैं। देखिए two y plus one y, two one three, three y equal to, अब यहाँ पर डिनोमिनेटर इक्वल है तो हम न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, twenty six minus five equal to twenty one, तो आ गया ट्वेंटी वन बाई थ्री। काट दीजिए, थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो आ गया three y equal to seven. अब यहाँ पर थ्री मल्टीप्लाई में है तो इधर भेजेंगे तो क्या होगा, डिवाइड में जाएगा, तो y equal to seven by three, तो ये वाई का वैल्यू हो गया। अब आइए इसको हम चेक कर लेते हैं। तो क्वेश्चन लिखेंगे two y plus five by three equal to twenty six by three minus y. अब वाई का वैल्यू सेवन बाई थ्री है, ये हमको पुट कर देना है वाई के स्थान पे, जहाँ जहाँ वाई है वहाँ पर हम क्या लिखेंगे, सेवन बाई थ्री। तो टू इंटू वाई का value seven by three plus five by three equal to twenty six by three minus y का वैल्यू सेवन बाई थ्री पुट कर दिया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। टू सेवन जा fourteen, fourteen by three plus five by three equal to twenty six by three minus seven by three. अब देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर इक्वल है तो हम न्यूमरेटर को ऐड कर लेंगे। तो देखिए डिनोमिनेटर में थ्री थ्री दोनों में इक्वल है, तो fourteen plus five nineteen, nineteen by three equal to ये ट्वेंटी सिक्स माइनस सेवन करेंगे आएगा नाइनटीन, नाइनटीन बाई थ्री। तो left hand side right hand side equal हो गया। इसका मतलब ये है जो y का वैल्यू सेवन बाई थ्री है वो आपका करेक्ट है, क्योंकि y का वैल्यू पुट करने पर लेफ्ट साइड और राइट हैंड साइड दोनों क्या हो गए, इक्वल आ गए। तो आइए अब क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है three m equal to five m minus eight by five. इसमें हम एम वाले टर्म को एक पास कर लेंगे, ठीक है ना। तो ये देखिए ये प्लस थ्री एम है, इसको हम राइट साइड में भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा, और ये माइनस एट बाई फाइव है, इसको हम लेफ्ट साइड में भेजेंगे तो प्लस हो जाएगा। तो ये माइनस एट बाई फाइव है, लेफ्ट साइड में भेज दिए तो ये प्लस हो गया, plus eight by five equal to ये फाइव एम अपने स्थान पे है, प्लस थ्री एम को हम राइट साइड में भेजे तो क्या हो गया, माइनस थ्री एम। अब देखिए फाइव एम में से थ्री एम गया, क्या आया, two m equal to eight by five, ठीक है। अब देखिए टू मल्टीप्लाई में है, इधर भेजेंगे तो डिवाइड में होगा, तो एम इक्वल टू क्या आ गया, eight by five divide by two. ये टू मल्टीप्लाई में था, इधर भेजे तो डिवाइड में हो गया। और हम जानते हैं डिवाइड को अगर हम मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो क्या होता है, पलट जाता है, यानी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन जाता है और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन जाता है। तो हम लिख लेंगे एट बाई फाइव, डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो टू के नीचे वन है, वन ऊपर चला जाएगा, one by two equal to m हो जाएगा। अब देखिए न्यूमरेटर का न्यूमरेटर से इंटू कर देंगे, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर से इंटू कर देंगे। आप यहाँ यहाँ काट भी सकते हैं। तो चलिए इंटू करते हैं, एट वन जा एट और ये फाइव टू जा टेन इक्वल टू एम, काट दीजिए, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, तो एम की वैल्यू आ गई फोर बाई फाइव। अब इसको हम चेक कर लेंगे, तो आइए चेक करते हैं। सबसे पहले आप क्वेश्चन नोट करेंगे, तो क्वेश्चन है three m equal to five m minus eight by five. M का वैल्यू क्या है फोर बाई फाइव, यहाँ पर पुट कर देंगे, जहाँ जहाँ एम है वहाँ पर हमको फोर बाई फाइव लिखना है। तो देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है, three into four by five, m का value equal to five m है तो फाइव इंटू एम का value four by five minus eight by five. अब आइए मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ये हो गया twenty by five minus eight by five. और ये इधर देखिए थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व बाई फाइव इधर हम लिख लेते हैं, तो आ गया twelve by five equal to, अब देखिए twenty by five minus eight by five, denominator equal है तो न्यूमरेटर सेपरेट कर देंगे, twenty minus eight equal to twelve, twelve by five. तो देखिए left hand side right hand side दोनों इक्वल आ गया, तो इसका मतलब जो m की वैल्यू फोर बाई फाइव है वो करेक्ट है और आपका वेरिफिकेशन भी हो गया, क्योंकि वेरिफिकेशन में चेक में हम देख रहे हैं left hand side right hand side दोनों इक्वल आते हैं, ठीक है ना। तो इट्स क्लियर।